साथियों नमस्कार, मैं Pratik Chaudhari advocate Chaudhari legal associate से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक है झूठी F.I.R. से झूठी F.I.R. को ख़त्म कैसे कराएं। जी हाँ, आज हमारे समाज में, हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहीं ना कहीं पुलिस की मनमानी से, झूठी F.I.R. से पीड़ित हैं, परेशान हैं, दुखी हैं, एग्रीव्ड हैं। और उनका जब F.I.R. की कंटेंट को आप पढ़ेंगे, F.I.R. की जो अंदर की भाषा है उसको आप पढ़ेंगे, तो कहीं भी आपको समझ में नहीं आता कि इनका रोल क्या था। तो ऐसे लोग जिनके खिलाफ झूठी F.I.R. दर्ज करवाई गई है, वे लोग अगर परेशान होते हैं तो उनके लिए क्या रेमेडीज़ हैं कानून में, उनके लिए क्या उपचार हैं, उनके लिए क्या इलाज है और वो क्या कर सकते हैं अपने बचाव के लिए। आज का वीडियो इसी बात पे हमारा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट कर दूं कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक्स और शेयर करते रहें। आप लोग कमेंट भी करें, मुझे मुझे बताएं कि मेरे लिए क्या सुझाव और सजेशंस हैं आपके। मैं आप सबका स्वागत करता हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अभी दो दिन पहले मेरे एक मित्र से मेरी मुलाकात हुई। मेरे मित्र ने मुझे बताया कि वो दिल्ली में था दो दिन पहले और उसके खिलाफ हमारे शहर में एक F.I.R. हुई उसके खिलाफ, जिसमें ये लिखा गया कि वो संबंधित घटना जो है उसने की है और उस घटना को करने की वजह से उस पर F.I.R. दर्ज हुई है और वो F.I.R. में मुख्य आरोपी के तौर पे उसके खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया। पुलिस ने केस दर्ज कर लिया, पुलिस ने उसमें अपराध संख्या भी, क्राइम नंबर भी जनरेट कर दिया। वो एक डॉक्यूमेंट के रूप में F.I.R. आ गई। अब जब वो F.I.R. आई तो हमारा दोस्त जो था बड़ा परेशान हुआ, मित्र हमारा, उसने हमसे पूछा कि ऐसी कंडीशन में मैं क्या करूं। तो ये समस्या मेरे मित्र की, मेरे दोस्त की नहीं, ये समस्या मैं आज मानता हूँ पूरे प्रदेश में या पूरे देश में काफ़ी बड़ी आबादी की ये समस्या है और इस समस्या को काफ़ी लोग फेस कर रहे हैं। तो ये समस्या जो है वो अगर इस तरीके से आपके सामने आती है तो जो मैंने अपने मित्र को उपचार बताया वही उपचार आप सबके लिए भी है। आप ध्यान से सुनिए, ध्यानपूर्वक सुनिए, वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को आप पूरा देखें वरना आपकी समझ में नहीं आएगा। तो मैंने अपने मित्र से कहा कि आप उस दिन, दो दिन पहले दिल्ली में थे, घटना वाले दिन, घटना के समय पर, तो इस चीज़ का आप एविडेंस क्या देंगे, सबूत क्या देंगे। तो उसके पास दिल्ली में मौजूद था, इस बात के प्रमाण थे, दिल्ली के एक रेस्टोरेंट की सीसीटीवी फुटेज उसके पास थी। <clears throat> उन्होंने दिल्ली में जहाँ भी वो गए थे वहाँ के कुछ सीसीटीवी और कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ लोग विटनेस उनके पास थे। उन्होंने कहा कि मैं साबित कर सकता हूँ कि मैं दिल्ली में उस दिन था, मेरे पास पर्याप्त साक्ष्य मौजूद हैं। तो मैंने कहा आपके पास पर्याप्त साक्ष्य अगर मौजूद हैं तो अपने जो आपके केस के जो आईओ हैं, जो जांच अधिकारी हैं, इन्वेस्टिगेशन जो ऑफिसर हैं, उनको आप दीजिए और आपका मुकदमा वो ख़त्म कर सकते हैं। आपकी जो F.I.R. झूठी है उसमें वो फाइनल रिपोर्ट लगा करके उस रिपोर्ट को खारिज कर सकते हैं।
जब उन्होंने आईओ महोदय से इस बारे में बात की और उनको अपने एविडेंस दिए, तो जैसा कि पुलिस हर बार मनमानी करती है, पुलिस टालने के रवैये से या जो भी चीज़ें हैं आप सब लोग समझते हैं, यहाँ वीडियो पे बताना ज़रूरी नहीं समझता हूँ मैं। पुलिस ने उनके मुकदमे को ख़त्म करने से, उनके मुकदमे को फाइनल रिपोर्ट लगाने से स्पष्ट रूप से मना कर दिया, ये कहते हुए कि जांच का विषय है। उन्होंने ये कहा कि अगर जांच का विषय है तो आप जांच कर लीजिए, लेकिन पुलिस ने कहा कि नहीं, आप आरोपी हैं, आपके विरुद्ध रिपोर्ट है, आपके खिलाफ चार्जशीट ही आएगी। तमाम वार्ताओं का दौर चला, बड़े अधिकारियों से मुलाकात हुई, सीओ साहब से मिले, कप्तान साहब से मिले, लेकिन सबने रिपोर्ट खारिज करने से मना कर दिया। देन वापस मेरे पास आए, मुझसे बोले कि यार अब क्या करें। तो फिर मैंने उनको सजेस्ट किया कि आप सीआरपीसी की धारा चार सौ बयासी के तहत आपके प्रदेश का जो भी हाई कोर्ट हो, जो भी उच्च न्यायालय हो आपके प्रदेश का, वहाँ पर जाकर के आप उस रिपोर्ट को ख़त्म कराने के लिए माननीय उच्च न्यायालय में एक रिट दायर कर सकते हैं। वो रिट जो दायर होगी वो सीआरपीसी के सेक्शन चार सौ बयासी के तहत दायर होगी और उस रिट में ये साफ साफ लिखा जाएगा कि ये झूठी F.I.R. है, झूठे तथ्यों पर आधारित है और इस बात के प्रमाण जो अभी तक आपने अपने आईओ को, जांच अधिकारी को दिए या वरिष्ठ अधिकारियों को दिए, पुलिस अधिकारियों को दिए, वे सारे आपको प्रमाण माननीय हाई कोर्ट में रिट के साथ देने होंगे, उनको पेश करने होंगे। अगर माननीय हाई कोर्ट ये पाते हैं कि आपके द्वारा दिए गए दस्तावेज सही हैं और आप मौके पर मौजूद नहीं थे और ये F.I.R. जो है पूरी तरह झूठ पर ही आधारित है, झूठी ही F.I.R. है, तो माननीय हाई कोर्ट को पूरा अधिकार है कि उस F.I.R. को ख़त्म कर दें, quash कर दें। इसे हम F.I.R. को quash कराने की प्रक्रिया भी कहते हैं। तो वो वहाँ पर गए, उन्होंने हाई कोर्ट में क्वैशिंग के लिए, F.I.R. के लिए प्रेयर किया चार सौ बयासी के तहत, और नतीजा ये हुआ कि उनकी F.I.R. उनके जो तथ्य, जो सबूत थे उनके आधार पर quash कर दी गई, ख़त्म कर दी गई। तो मसला यहाँ पर यह है कि ये मसला केवल मेरे फ्रेंड का नहीं, आप सबका है। जो भी मेरे भाई, जो भी मेरी बहनें इनसे पीड़ित हैं झूठी F.I.R. से, वे प्रथम चरण जो है, पहला चरण जो है, फर्स्ट स्टेप में इतना करें कि अपने जो आईओ हैं उनको आप अपने डॉक्यूमेंट्स दें, एविडेंस दें इस बात के कि आप घटनास्थल पर मौजूद नहीं थे, F.I.R. पूर्णतः झूठी है और झूठे तथ्यों पर आधारित है। अगर आपके आईओ सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, अगर पुलिस अपनी मनमानी करती है और पुलिस कहती है कि नहीं कुछ भी हो जाए आपको जेल भेजेंगे, कई बार पुलिस बड़ी जिद्दी हो जाती है, मनमानी करती है कि आप जेल भेज के ही मानेंगे। ऐसी स्थिति में आप ये कर सकते हैं कि आप माननीय उच्च न्यायालय जा सकते हैं, F.I.R. को ख़त्म करने की प्रार्थना उन्नीस सौ चार सौ बयासी में कर सकते हैं और माननीय उच्च न्यायालय में आपको वो सारे सबूत भी दाखिल करने हैं। और मेरा यकीन मानिए, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी F.I.R. निश्चित तौर पर खारिज होगी, ख़त्म होगी, quash होगी। आज के वीडियो में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, जागरूक रहिए, जागते रहिए, अपने अधिकारों के लिए लड़ते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। नमस्कार।